आज हम मौजूद हैं फिर दोबारा से Majri Gaushala नंदी महाराज को दिखाएंगे, जिनकी कीमत तो कुछ है ही नहीं समझो आप, यानी कि बेशकीमती है नंदी महाराज। एक करोड़ का नंदी महाराज दिखाएंगे हम आप लोगों को। Majri Gaushala में गऊ पहले हम दिखा चुके हैं, छह छह फुट के GauMata, सोलह से बाईस किलो लीटर की दूध यहाँ पे, और देसी बिल्कुल कि अमेरिका की कंपनी भी यहाँ पे लेने आई थी और उन्होंने साठ लाख रुपए की कीमत भी लगा दी थी ना। कोहिनूर का हीरा तो साक्षात Rajasthan में ये कोहिनूर का हीरा शायद ही पूरे भारत में ऐसा नंदी महाराज आपने कहीं नहीं देखा होगा, ना कहीं मिलेगा और ना इसकी कोई कीमत है, बेशकीमती है नंदी महाराज जी। पीछे गेट देख लीजिए, ये Majri Gaushala का मात्र एक ये आने और जाने का रास्ता है। साढ़े सात सौ आठ सौ एकड़ के आसपास यहाँ जमीन है, चारों तरफ यहाँ पे बाउंड्री है, ऊपर मोटे मोटे तार लगा रखे हैं, अंदर पूरा जंगल है और जंगल के साथ साथ यहाँ मयूरशाला है, Gym है, SwimmingPool है, खेलने के लिए हर सुख सुविधा यहाँ पे उपस्थित है। यहाँ पे जो काम करने वाले हैं कोई पैसे पे काम नहीं करता, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ सेवा करते हैं निस्वार्थ भाव से। ये भी हम बताते हैं, ऐसी भारत में कोई Gaushala नहीं मिलेगी, वहां कोई ना कोई जरूर पैसे लेता होगा, लेकिन इस Gaushala में कोई पैसे नहीं लेता, निस्वार्थ भाव से यहाँ पे सेवा होती है। बच्चियां कैसे ले आपसे, क्या पहले रजिस्टर करवाना पड़ेगा, नाम लिखवाना पड़ेगा? जैसे पूरे भारत से लोग देख रहे हैं और उनकी बड़ी इच्छा है अगर महाराज जी जोड़ा दे दे हमें।
एक बछिया दूध छोड़ती है तो जो है पंद्रह बीस आदमी लाइन में रहते हैं, तो हम किसी की भी हाँ नहीं करते हैं। पर जब तीन दिन हो जाते हैं दूध छोड़े हुए, दूध पिए हुए, तो उसके बाद जो पहले आ जाएगा वो उसी को देंगे। ये नहीं कि भाई रजिस्ट्रेशन करवा दिया या फोन नंबर पर दे दो या वो दे दो। हम जो ना ये चाहते हैं कि वह गाय वहां जहां जाए वहां भी खूब सुखी रहे, खूब सुखी रहे। गुरुजी यही ज्यादा पसंद करते थे कि भाई गाय माता तो दिल से जो है ना खुश होगी ना तो बहुत बहुत आनंद आएगा। दूध के लिए अकेले ले जाएगा, ले जाकर वो अपने बांध देगा और बांधते ही वो जो है एकदम विकराल रूप कर लेगी, वो मुंह से भी वो बटका बढ़ने लग जाती है, सींगों से भी मारती है, पैरों से भी मारती है, नजदीक नहीं आने देती, पानी नहीं पीती है, बैठती नहीं है, भोजन नहीं करती है, तो वो बहुत परेशान हो जाएगी। पहले उसके जाके नजदीक स्वभाव से पहले देखें अगर भाई जो इस तरह से गाय को रखा जाता है तो फिर और भी अच्छा लगेगा। मन से लगाव करो इनसे, मन से प्रेम करोगे तो या कितने क्या देगी इसको कोई कोई वर्णन नहीं है। खुशी का माहौल किसी को रखना है तो गाय माता से बिल्कुल मन से जुड़ जाओ। ये हमारी बिल्कुल हाथ जोड़ के सबसे प्रार्थना है।
तो आप फोन नंबर थोड़ा बताएंगे आप?
आप बता दे।
निन्यानवे तिरासी सत्तर सतासी इकसठ।
अच्छा, निन्यानवे तिरासी सत्तर सतासी इकसठ, ये फोन नंबर है। अंग्रेजी में और बता दीजिए एक बार।
Double nine eight three seven zero eight seven six one.
जी, तो सुबह आठ से शाम को आठ बजे तक फोन कर सकते हैं आप।
जी।
जैसे कृष्ण भगवान जी बांसुरी बजाते थे और गौ माता वो दौड़ चली आती थी, और महाराज जी आवाज लगाते हैं, कितना प्रेम है महाराज जी का गौ माताओं से। एक आवाज के साथ ही देख लेना आप तस्वीरों में कैसे दौड़ी आती है।
माता आ जाओ, ही आ जाओ, गौ माता आ जाओ।
देख लीजिए नंदी महाराज जी यहाँ पे
जैसे यहाँ उस वैसे ही भाग। आ जाओ।
ये इधर से भी
भाग आओ, भाग आओ, आ जाओ, शाबाश, आ जाओ। हमें तो इनका ही सब कुछ दिया हुआ है। गुरु महाराज जी ने एक ही बात सिखाई है, आगे बेटा इनसे खूब मन से जुड़ जाओ, इनसे खूब सेवा करो, बड़ा आनंद देंगे। तो हमें खूब आनंद आ रहा है, इतना आनंद आ रहा है कि आपको कोई वर्णन ही नहीं है, जो बहुत अच्छा लगता है बहुत।
ये देख लीजिए, ये वो गौ माताएं हैं, ये तस्वीरों में देख लीजिए। और कहीं ना कहीं गौ माता महाराज जी के एक आवाज पे दौड़ी चली आई है। महाराज जी ने सिर्फ इतना ही बोला है, गौ माता जी आ जाइए, गौ माता आ जाइए, और गौ माता आ चुकी है। नंदी महाराज के दर्शन कर लीजिए। जितनी देर से हम तारीफ कर रहे थे नंदी महाराज, ये वो नंदी महाराज है, तस्वीरों में देख लीजिए। यहाँ अमेरिका के लोग यहाँ आए थे खरीदने के लिए, उनको भी कहीं ना कहीं मना कर दिया था।
और ये इतना शुद्ध है, वो देखो इसके चाहे नीचे से निकल जाओ आप, आवे चाहे नीचे देखो, ए, वो देखो देखो ऐसे चाहे नीचे निकल जाओ, चाहे ऊपर बैठ जाओ, कोई कोई इसके पैरों में हाथ में किसी तरह से मतलब कोई इसको वो है ही नहीं, कोई ये नहीं है मतलब दूसरा मानता है।
जी।
ये आपने आश्रम का सदस्य की तरह से है।
अच्छा।
ये कोई भी मतलब जो है कोई और दूसरा आदमी अगर कोई वो इसको परेशान करने वाला है, गायों को दूसरी गलत भावना से देखने वाला आता है ना, उसको नजदीक नहीं आने देता है, दूर से ही उसको जो है भगा देता है।
अच्छा। आप देख रहे हैं HaryanaNews24, जहां हर खबर मिले सच के साथ। नमस्कार, स्वागत आपका HaryanaNews24 पे। मैं हूं MunnaLamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ। आज हम मौजूद हैं फिर दोबारा से Majri Gaushala, आप सब जानते होंगे। और इस गौशाला में हमारा पर्पज आज एक विशेष नंदी महाराज को दिखाएंगे, जिनकी कीमत तो कुछ है ही नहीं, समझो आप, यानी कि बेशकीमती है नंदी महाराज। एक करोड़ का नंदी महाराज दिखाएंगे हम आप लोगों को। आपने अक्सर मेलों में हर जगह हरियाणा या Rajasthan सरकार मेले लगवाती है पशुधन, वहाँ पे आपने नंदी महाराज देखे होंगे दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख। लेकिन आपको ऐसा नंदी महाराज दिखाएंगे हम। करसन स्वरूप जी महाराज जी मेरे साथ मौजूद है, तस्वीरों में देख लीजिए। बहुत ही अच्छे महाराज हैं, बहुत ही सेंसियर हैं और अच्छा इनका स्वभाव है, मधुर भाषी हैं। साथ साथ ये हम Majri Gaushala में मौजूद हैं और Majri Gaushala में गऊ पहले हम दिखा चुके हैं, छः छः फुट के GauMata, सोलह से बाईस किलो लीटर की दूध यहाँ पे, और देसी बिल्कुल। लेकिन आज विशेषता हम चीज़ दिखाएंगे आपको नंदी महाराज, यानी कि अमेरिका की कंपनी भी यहाँ पे लेने आई थी और उन्होंने साठ लाख रुपए की कीमत भी लगा दी थी यहाँ पे पहले, दो चार पाँच सात साल पहले। लेकिन महाराज जी ने मना कर दिया कि हम नंदी महाराज को नहीं बेचेंगे। लेकिन जाते जाते उन्होंने एक बात जरूर कहा, हमें नहीं तो किसी को नहीं देना ये नंदी महाराज। तो ये गौशाला में नंदी महाराज, एक वो कहते हैं ना कोहिनूर का हीरा, तो साक्षात Rajasthan में ये कोहिनूर का हीरा शायद ही पूरे भारत में ऐसा नंदी महाराज आपने कहीं नहीं देखा होगा, ना कहीं मिलेगा और ना इसकी कोई कीमत है, बेशकीमती है नंदी महाराज जी। और महाराज जी कृष्ण स्वरूप में अच्छे महाराज जी हैं, पढ़े लिखे हैं, मधुरवासी हैं, ज्ञान बिल्कुल ओतप्रोत हैं। तो हम आपको बताते चलें, हम हैं आज Rajasthan के Jhunjhunu जिला और Majri Gaushala पचेरी के बल्कि नज़दीक नज़दीक और Buhana तहसील में हम आज उपस्थित हैं Rajasthan में। और पीछे गेट देख लीजिए, ये Majri Gaushala का मात्र एक ये आने और जाने का रास्ता है। साढ़े सात सौ आठ सौ एकड़ के आसपास यहाँ ज़मीन है, चारों तरफ यहाँ पे बाउंड्री है, ऊपर मोटे मोटे तार लगा रखे हैं, अंदर पूरा जंगल है और जंगल के साथ साथ यहाँ मयूरशाला है, Gym है, SwimmingPool है, खेलने के लिए हर सुख सुविधा यहाँ पे उपस्थित है। और साथ साथ बच्चे आते हैं, खेलते हैं। और इस Gaushala की विशेषता मैं मोटे मोटे शब्दों में बता देता हूँ आपको, यहाँ पे जो काम करने वाले हैं कोई पैसे में काम नहीं करता, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ सेवा करते हैं निस्वार्थ भाव से। ये भी हम बताते हैं, ऐसी भारत में कोई Gaushala नहीं मिलेगी, वहाँ कोई ना कोई ज़रूर पैसे लेता होगा, लेकिन इस Gaushala में कोई पैसे नहीं लेता, निस्वार्थ भाव से यहाँ पे सेवा होती है। और साथ साथ एक बात, एक विशेषता ये भी बता देते हैं हम, यहाँ पे दूध नहीं बेचा जाता। <coughs> यहाँ सिर्फ एक कुंटल दो कुंटल जितना भी दूध हो, यहाँ पे सुबह शाम दोपहर जो राहगीर आगंतुक या खेलने वाले बच्चे होते हैं वो यहाँ पीते हैं। साथ साथ यहाँ प्रसाद के रूप में चूरमा देसी घी का वो भी मिलता है, हमको बताते चले। और महाराज जी मेरे साथ बहुत अच्छे सुलझे हुए महाराज हैं, ऐसे महाराज आपको कहीं नहीं मिलेंगे। महाराज जी आपका स्वागत है HaryanaNews24 पे।
जी नमस्कार जी, नमस्कार।
ये महाराज जी पीछे काफी लोग खड़े हैं, देख लीजिए, और ये आपका गेट दिखा रहे हैं हम।
बड़ी खुशी की बात जी। जी जी जी, बड़ी खुशी की बात है ये तो।
जी महाराज जी मैं आपसे जानना चाहूँगा, सबसे पहले तो लोग बहुत तंग करते हैं आपको, तो पहले तो हम पूरे भारत के लोगों को यह बताना चाहेंगे, आपका मिलने का समय बता दीजिए।
जी सर, मिलने को सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे तक और शाम को चार बजे से पाँच बजे तक बिल्कुल आराम से मिलते हैं, कोई कहीं से भी आओ, अच्छा लगता है। समय से आता है उस बोलो बहुत बहुत अच्छा लगता है। हमारे गुरु महाराज जी भी ये समय का जो है ना बड़े पावन थे, बड़े समय से बोलो मतलब सबसे मिलते थे, सबसे जो है ना खूब स्नेह करते थे, सबसे सब प्रकार की बात करते थे, कोई किसी प्रकार की भी बात करो, पर समय से अलावा कोई करता तो फिर उनको अच्छा नहीं लगता।
जी मिलने का समय महाराज जी ने बता दिया।
ऐसा ही हमें भी है
बाहर से लोग आते हैं, फ़ोन करते हैं समय बेसमय, यानी कि फ़ोन करने का भी कोई समय होता है, रात को ग्यारह बजे कोई फ़ोन करने का समय नहीं होता है। महाराज जी ने समय बता दिया सुबह नौ से ग्यारह बजे तक और शाम को चार से पाँच बजे तक महाराज जी मिलेंगे।
चार से
उसके बाद एकांतवास में महाराज जी चले जाते हैं, अपने ध्यान में रहते हैं। इस समय आप मिल सकते हैं, Gaushala में आ सकते हैं, Gaushala की तस्वीर दे सकते हैं। वो नंदी महाराज दिखाएंगे आज, जो लगभग एक करोड़ की कीमत का है, वो हम बताते हैं महाराज के शब्दों में वो बेशकीमती है, उसका कोई कीमत ही नहीं है। लेकिन यहाँ बहुत दूर से, अमेरिका से भी कई जगहों से यहाँ लोग आए हैं नंदी को लेने के लिए, महाराज जी ने मना कर दिया। महाराज जी सबसे बड़ी बात एक विडम्बना ये है, कई लोग जैसे वो क्या कहते हैं गर्भदान होता है GauMata का, उस समय वो अनाप शनाप गर्भधारण करवा लेते हैं, तो यहाँ अगर कोई अपनी GauMata को छोड़ के जाए, भाई मैं मुझे मुझे चाहिए भी शुद्ध बिल्कुल नंदी महाराज यहाँ से है, उसी से हम जैसे गर्भधारण करवाएं तो हो सकता है।
हाँ, उनके लिए लांबा साहब ऐसा है कि पहले बात तो जिस गाय के इंजेक्शन लग गया वो कहीं की भी गाय हो, उसका सांड पीछा ही नहीं करता है, स्वाभाविक ही। मतलब कई बार कम से कम भी साठ सत्तर बार यो परीक्षण कर चुका। अगर जय भी गाय का जो है एक बार कोई इंजेक्शन से गर्भाधान करवा लियो और वो सांड कन लाओगे तो उनको पीछे ही उनकी तरफ जाए जाता ही नहीं है। फिर दूसरी बात, बाहर की जो गायें आते हैं तो बहुत कम जो है ना वो उनको वो करते हैं, वो नहीं तो आराम से जो ना आश्रम वाली गाय है उनके पीछे करता है और वो बहुत अच्छी तरह से रहता है, बड़ा शांत स्वभाव का है, अच्छा बहुत है, अच्छा बहुत है। तो जो है ना वो सब लोग ये चाहते हैं कि ऐसा सांड वो हमारे भी वो हो, पर वो जो हम चाहते हैं कि भाई जो ना वो ले जाओ, चाहे आप यहाँ का कोई सांड ले जाओ, कई Gaushala में लेके गए हैं तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है। और किसी गाय को मतलब कोई मतलब सौभाग्यवश कोई ऐसे कोई पीछा कर ले उसका भी जो गर्भाधान उससे हो जाए तो भी हमें कोई आपत्ति नहीं है, बिल्कुल आराम से वो है।
तो यहाँ कईयों के पास बीस बीस पच्चीस पच्चीस लाख की गाय होती हैं, वो चाहते हैं हम Majri Gaushala में जाएं, महाराज जी से अरदास करें, महाराज जी हमारी गाय रख लीजिए तीन चार दिन के लिए आप, और हम आगे के करवाने के बाद हमारी गाड़ी में ले जाएंगे बैठा के, तो लेके आ सकते
पर बिल्कुल आराम से लेके आ सकते हैं। पर उसके साथ ये एक जब तक वो गाय रहे, उसका मालिक या कोई आदमी कोई उसके साथ रहे ना, तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि यहाँ गाय खुली रहती है, किसी गाय को भी कोई वो बहुत कीमती गाय और उसको जो ना कोई सींग मार दे, कोई वैसे कोई परेशान कर दे, तो यहाँ जो ना खुली व्यवस्था है, तो इसमें जो ना वो खुद अपनी रक्षा करे ना तो वो बहुत अच्छा लगेगा। ऐसा बात।
तो हिमांशु लंबा थोड़ा सा इधर और इधर करके दिखा दीजिए, दोनों तस्वीर आप देख रहे हैं। हम चलते रहे, महाराज जी कृष्ण स्वरूप जी मेरे साथ है और Rajasthan ये Jhunjhunu जिला है, हम बताते चले फिर दोबारा से आपको। और Jhunjhunu जिले में Majri Gaushala है, Majri Buhana तहसील के नजदीक और पचेरी से बिल्कुल चार किलोमीटर दूर पे है। और इस साइड में मयूरशाला है, दिखा दीजिए। और मयूर भी एक नहीं है, यानी कि हजारों की संख्या में मयूरशाला है ये। एक हज़ार हो सकते हैं, दो हज़ार भी हो सकते हैं, तीन हज़ार भी हो सकते हैं। ये मयूरशाला बनाई गई है, चारों तरफ तार हैं, बैठने के लिए पानी की व्यवस्था है, अनाज की व्यवस्था है, दाने वगैरह यहाँ आराम से मयूरशाला बिल्कुल सेफ है। महाराज जी कितने मयूर हो गए आप?
मयूर गिनती तो सबको नहीं पर बहुत हैं, मतलब खूब खूब मात्रा में चारों तरफ जठे देखोगे उठे मोर ही मोर है। सुबह का टाइम पड़ता है ऐसा माहौल बना है, आगू टाइम को पर बोलने ने तो बोलने तो मतलब आदमी बात करें वो कौन दिखे वो सुनेगो और वो मोरा की मोरा की आवाज आओगी, इतना खूब असंख्य मोर हैं जो बहुत बहुत अच्छा लगा ऐसा। हाँ।
एक तस्वीर और मैं अभी पूरा भारत देख रहा है, संख्या दूर कर देते हैं लोगों की, मेरे पास हजारों फोन आते हैं। वो सर महाराज जी तो सर हर किसी से बात नहीं कर पाते, क्यों महाराज जी के पास ना फ़ोन है ना फ़ोन नंबर दे देते हैं महाराज जी, लेकिन गौशाला किसी व्यक्ति का फ़ोन जरूर देंगे, लेकिन वो भी आप समय पर फ़ोन कर सकते हैं।
बछिया और नंदी जैसे ये बछड़ा होता है, जैसे आपके पास गाय हैं सोलह से बीस बाईस पच्चीस लीटर तक की देसी गाय, तो वो बछिया कैसे ले आपसे? क्या पहले रजिस्टर करवाना पड़ेगा, नाम लिखवाना पड़ेगा? जैसे पूरे भारत से लोग देख रहे हैं और उनकी बड़ी इच्छा है अगर महाराज जी जोड़ा दे दे हमें, आप सिफारिश कर दो, तो मैं कहता हूँ जी आप चले जाइए, आप महाराज जी से बात करिए।
जी जी जी। उनका मैं लांबा साहब हमारे दिमाग में ज़्यादा बात यह है, अगर पहले तो वो आदमी जो बछिया ले जाओ ना, वो पंद्रह बीस दिन मन्ना उधर रुके, देखे गाय को किस तरह से पालन करते हैं, तो वो जो है ना वो ऐसा करेगा तो वो इतना अच्छा लगेगा, क्यों वो उसके स्वभाव को, उनको जो उनको जैसा है, उनको जो है कैसे क्या खाना देना है, कैसे सफाई है, कैसे उनको बोलना है, कैसे प्यार करना है, वो सब बात सीखे। आ, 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 दूध के लिए अकेले ले जाएगा, ले जाकर वो अपने बांध देगा और बांधते ही वो जो है एकदम विकराल रूप कर लेगी, वो मुंह से भी वो बटका बढ़ने लग जाती है, सींगों से भी मारती है, पैरों से भी मारती है, नज़दीक नहीं आने देती, पानी नहीं पीती है, बैठती नहीं है, भोजन नहीं करती है, तो वो बहुत परेशान हो जाएगी। पहले उसके जाके नज़दीक स्वभाव से पहले देखें अगर भाई जो है इस तरह से गाय को रखा जाता है तो फिर और भी अच्छा लगेगा। फिर, फिर दूसरी बात, यहाँ जो है पहले से यूँ कह देते हैं कि एक बछिया दूध छोड़ती है तो जो है पंद्रह बीस आदमी लाइन में रहते हैं, तो हम किसी की भी हाँ नहीं करते हैं, पर जब तीन दिन हो जाते हैं दूध छोड़े हुए, दूध पिए हुए, तो उसके बाद जो पहले आ जाएगा वो उसी को देंगे। ये नहीं कि भाई रजिस्ट्रेशन करवा दिया या फ़ोन नंबर पर दे दो या वो दे दो। हम जो ना ये चाहते हैं कि वह गाय वहाँ जहाँ जाए वहाँ भी खूब सुखी रहे, खूब सुखी रहे। गुरुजी यही ज़्यादा पसंद करते थे कि भाई गाय माता तो दिल से जो है ना खुश होगी ना तो बहुत बहुत आनंद आएगा।
तो महाराज जी हम बताते चले गाय देते नहीं है, महाराज जी ने पहले भी बता चुके हैं आपको, पहले ही मैं खबर में दिखा चुका हूँ, महाराज जी अपनी गाय नहीं देते हैं, सिर्फ बछिया देते हैं दूध छोड़ने के बाद। वो भी अगर बछिया भी आपने बेच दिया, बछड़ा बेच दिया, तो बछड़ा और बछिया वापस लेंगे महाराज जी, प्लस आपको पचास हज़ार रुपये जुर्माना भी पिछली खबर में आपने आपको बताया था, आपको भरना पड़ेगा, और एफिडेविट भी महाराज जी ले सकते हैं। समय समय पर महाराज जी ने यह भी बताया था, हम मोटे मोटे शब्दों में बताते चले, हम इंक्वायरी करते रहते हैं, जो यहाँ से बछड़ी या बछड़ा लेके जाता है उनकी समय समय पे इंक्वायरी भी करते हैं महाराज जी कि वो किसी ने बेच तो नहीं दिया या घर से बाहर तो नहीं निकाल दिया, ये भी आपकी इंक्वायरी रहेगी। अगर यहाँ से गाय या बछड़ी बछड़ा लेके जाते हैं आपको रखना पड़ेगा, और वो भी सही अच्छी तरीके से रखना पड़ेगा। और बछड़ा या बछड़ी महाराज जी रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं, जो पहले आ जाता है उसको वो दे देते हैं, लेकिन यहाँ रहने के लिए एक महीना आपको रहना पड़ेगा उसके साथ, और उसके बाद ही बछड़ी या बछड़ा लेके जा सकते हैं महाराज जी।
ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत अच्छा लगता है उससे जो ना गाय को मन से आत्मा से अगर जुड़ेगा ना तो जो गाय क्या देती है इसका तो कोई वर्णन नहीं है। मतलब जो ना अकेला ये मत मानो कि मेरे को तो बाईस लीटर दूध चाहिए, मेरे तो पच्चीस लीटर दूध चाहिए, मेरे को तो दस लीटर दूध चाहिए। दूध क्या, दूध वो क्या देती है इसका तो कोई वर्णन नहीं है। बहुत। और हमें जब मिला है ना, जब हम ये बता रहे हैं लांबा साहब, हमने गुरुजी से एक ही बात गुरुजी जो है बताई, आगे बेटा इनको जो है ना मन से लगाव करो, इनसे मन से प्रेम करोगे तो या कितने क्या देगी इसको कोई कोई वर्णन नहीं है।
तो बने रहिए मेरे साथ, जाइएगा नहीं, एक करोड़ का नंदी महाराज दिखाएंगे आप। शायद ही आपने तस्वीरों आज तक कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि आप मेले में बड़े छाती तन के कहते हैं मेरे पास दस लाख का बीस लाख का है, लेकिन ऐसा नंदी महाराज के हम दर्शन करवाएंगे शायद ही पूरे भारत में वो कहीं नहीं है। और अमेरिका की कंपनी भी यहाँ से वापस लौट चुकी है, खाली हाथ यहाँ पे देखने के लिए आए थे, लेने के लिए आए थे। महाराज जी ने साफ मना कर दिया था कि हम किसी भी सूरत में नंदी महाराज को नहीं देंगे, लेकिन जाते जाते उन्होंने ये कहा था अगर आप हमें नहीं दे रहे तो ये बेशकीमती चीज़ है, किसी को नहीं देना है। ये नंदी महाराज महाराज जी ने आज भी है, कल भी रहेगा, आने वाले समय में भी रहेगा, क्योंकि महाराज जी ने प्रण लिया है कि हम नस्ल सुधारेंगे GauMata की।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हमें तो बस गाय से इतना लगाव हो गया कि हम उसका बता ही नहीं सकते। जो ना गुरु महाराज जी ने की है जो ना हमारे खून में रमा दी ये बात। आप गाय माता को जितना प्रसन्न रखोगे ना उतना ही वातावरण में, उतना ही घर परिवार में, उतना ही आश्रम में, संस्था में, सब जगह जो है ना उसका इतना इतना जो है ना प्रभाव होता है, सब खुश होते हैं।
जी
खुशी का माहौल किसी को रखना है तो गाय माता से बिल्कुल मन से जुड़ जाओ।
जी
ये हमारी बिल्कुल हाथ जोड़ के सबसे प्रार्थना है।
जी। क्या नाम आपना?
मेरा नाम उमराव सिंह है जी।
उमराव जी, क्या परेशानी है ये बताइए, पूरा भारत से फोन आते हैं आपको।
परेशानी है कि रात को दस बजे भी आ जाता है, ग्यारह बजे फ़ोन आ जाता है, तो रात को सोने नहीं देते, वही रेस्ट का टाइम होता है, उसमें सो नहीं पाते हैं, तो इसलिए फ़ोन करने का कुछ टाइम होना चाहिए।
जी।
सुबह आठ से शाम आठ के बीच होना चाहिए।
सुबह आठ से शाम आठ बजे तक फ़ोन कर सकते हैं, इसके बाद कोई फ़ोन नहीं करेगा। और वास्तव में कोई समस्या है या कोई विपता में फंसा हुआ है तो, तो, तो कर सकते हैं, लेकिन आप रूटीन में रात को ग्यारह बारह बजे फ़ोन नहीं कर सकते, क्योंकि Gaushala यहाँ का नियम है गुरुकुल जैसा, समय पे खाना और समय पे सोना। और Gaushala के जो रूल होते हैं, गुरुकुल के रूल होते हैं, वही रूल यहाँ पे हैं। आप यहाँ मेड़ मच्छी दारू गुटखा पान सुपारी बिल्कुल भी वर्जित है यहाँ पे, ये भी बताते चले हम आपको।
गेट से भीतर ही बंद है, गेट के अंदर भी कोई ये करता मिल जाएगा उसको जो है ना बहुत ज़्यादा दंड दिया जाएगा।
जी
मतलब अच्छा नहीं लगता ये गुरु महाराज जी पहले से हम सब चीज़ों से छुड़ा के गए हैं। और ये बच्चे जो है ना, बच्चे रात को सुबह जो नहीं है दो बजे उठते हैं और दो बजे उठ के सारी गायों की सेवा करते हैं, और वो रात में फिर जो नहीं है आठ नौ बजे सोते, नौ बजे सोते हैं, तो फिर ग्यारह बजे किसी का फ़ोन आ गया, फिर साढ़े ग्यारह बजे दूसरे का आ गया, बारह बजे तीसरे का आ गया, तो फिर ये आराम नहीं कर पाते। फिर बाद जो है ना परेशान हो गए, फिर यूँ कहते कि इससे अच्छा फ़ोन रखना ही बंद कर दें या किसी को नंबर मत दो। इसलिए जो है ना सबसे प्रार्थना यही है, आप शाम को आठ बजे के बाद में जो है ना कोई भी गायों के लिए या Gaushala के लिए आश्रम के लिए कोई फ़ोन ना करे।
महाराज जी कृष्ण स्वरूप ने दिल खोल रखा है, आपके लिए चौबीस घंटे द्वार खुले हैं, लेकिन समय के अनुसार। तो आप फोन नंबर थोड़ा बताएंगे अपना?
हाँ, बता दे नंबर।
निन्यानवे तिरासी सत्तर सतासी इकसठ,
अच्छा, निन्यानवे तिरासी सत्तर सतासी इकसठ, ये फोन नंबर है। अंग्रेजी में और बता दीजिए एक बार।
double nine eight three seven zero eight seven six one.
जी, तो सुबह आठ से शाम को आठ बजे तक फोन कर सकते हैं आप।
जी।
तो अभी जाइए नहीं, असली चीज बाकी है। महाराज जी कृष्ण स्वरूप जी मेरे साथ बने हुए हैं। महाराज जी के एक आवाज़ से, जैसे कृष्ण भगवान जी बांसुरी बजाते थे और गौ माता ही वो दौड़ चली आती थी, और महाराज जी आवाज़ लगाते हैं, कितना प्रेम है महाराज जी का गौ माताओं से। एक आवाज़ के साथ ही देख लेना आप तस्वीरों में कैसे दौड़ी आती है।
आ जाओ, ही आ जाओ, GauMata आ जाओ।
देख लीजिए नंदी महाराज जी यहाँ पे,
जैसे से यहाँ उठे से ही भाग पड़े। आ जाओ,
ये इधर से भी गौ माता।
भाग आओ, भाग आओ, आ जाओ, शाबाश, आ जाओ,
और हमारे साथ खास विशेष बात ये है, काफ़ी यहाँ संख्या है हमारे साथ लोगों की, और GauMata इतने ल-, मतलब, अ, संख्या होने के बाद बहुत कम आती है नज़दीक, लेकिन फिर भी दौड़ी आ रही है, तो विशेष महाराज जी की कृपा ही है। थोड़ा महाराज जी आगे होके आप थोड़ा सा देखेंगे। और ये
आ जाओ, आ जाओ, शाबाश, हाँ GauMata आ जाओ।
तो कुछ लाइट भी कैमरे की है, उससे भी डर रही होंगी। और ये देख लीजिए दौड़ी चली आई है ये महाराज जी।
साथ साथ मोरों की भी खूब आवाज आ रही है, मोर भी खूब हैं जो ने, गाय माता भी बड़ी खुश रहती हैं जो ने, बहुत स्नेह से जो ने।
जी मो जी जी महाराज
हमें तो इनका ही सब कुछ दिया हुआ है। गुरु महाराज जी ने एक ही बात सिखाई है, आगे बेटा इनसे खूब मन से जुड़ जाओ, इनसे खूब सेवा करो, बड़ा आनंद देंगे। तो हमें खूब आनंद आ रहा है, इतना आनंद आ रहा है कि आपको कोई वर्णन ही नहीं है जो ना, बहुत अच्छा लगता है, बहुत।
ये देख लीजिए, ये वो गौ माताएं हैं, ये तस्वीरों में देख लीजिए। और कहीं ना कहीं GauMata महाराज जी के एक आवाज पे दौड़ी चली आई है। महाराज जी ने सिर्फ इतना ही बोला है, GauMata जी आ जाइए, GauMata आ जाइए, और GauMata आ चुकी हैं। हम नए हैं इसलिए थोड़ा सा हमसे डरते भी है GauMata, लेकिन फिर भी चारों तरफ महाराज जी के देख लीजिए, महाराज जी घूम के दिखा रहे हैं कृष्ण स्वरूप जी, चारों तरफ GauMata महाराज जी के। अगर महाराज जी को कोई टच करेगा या फिर कोई मारने की नीयत से यहाँ आएगा तो GauMata किसी की जरूरत नहीं है, खुद ही उसका वो करें, चूरा चूरा बना देंगी ये, क्योंकि एक GauMata नहीं है, सारी महाराज जी पे जान देने वाली GauMata है। साक्षात कृष्ण भगवान जी के दूसरा स्वरूप देख लिया महाराज जी, क्योंकि GauMata एक बुलाए पे यहाँ इस तरीके से दौड़ी आती हैं। महाराज जी से वो भी पूछेंगे नंदी महाराज भी। और ये सारी गौ माताएं देख लीजिए, बिल्कुल वाइट, बड़ी थुई देख लीजिए, और थुई के साथ साथ आप देख लीजिए ये छः छः काफी अच्छा खासा दूध है इन गौ माताओं के सबके, देख लीजिए। और सारी गौ माता ऐसी हैं, बिल्कुल गाय महाराज जी देते नहीं हैं। और महाराज जी दूध निकालने के बाद यहाँ पे जो जंगल देख रहे हैं, यहाँ ये जंगल साढ़े सात सौ एकड़ में फैला हुआ है, चारों तरफ बाउंड्री है और बाउंड्री के ऊपर तार लगा रखे हैं। और ये तस्वीरों हम दिखा देते हैं। जी आप भी सर कुछ कहेंगे गुरुजी?
भगवान एक ही बात है, इनसे जुड़े हुए हैं भगवान और सुख पाते हैं, मतलब सुखी हैं यहाँ।
जी हम्म
ये देखो गाय कैसे प्रेम करते हैं, शाम सवेरे इनको सेवा में रहते हैं सब।
जी। तो चारों तरफ गौ माता के बीच में हम मौजूद हैं। रात का समय है, दूध तो निकाल चुके हैं, लेकिन ये जंगल है सात सौ एकड़ में फैला हुआ, चारों तरफ बाउंड्री, बाउंड्री के ऊपर तार है, कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकते। नंदी महाराज के दर्शन कर लीजिए। जितनी देर से हम तारीफ कर रहे थे नंदी महाराज, ये वो नंदी महाराज है, तस्वीरों में देख लीजिए।
यहाँ अमेरिका के लोग यहाँ आए थे खरीदने के लिए, उनको भी कहीं ना कहीं मना कर दिया था, लेकिन जाते जाते उन्होंने ये जरूर कहा था महाराज जी को कि हमें नहीं दिया तो आप किसी को मत देना। और हिमांशु लंबा थोड़ा बारीकी से, तो ये कहाँ से लेके आए थे महाराज जी आप?
ये अपने खांदवा आश्रम से, खांदवा अपना आश्रम है, वो भी जो गुरु आश्रम हमारा खांदवा ही है।
खादवा आश्रम, तो वो भी आपका अपना हो रहा है।
ये तो ये तो जो ना तीन चार साल, चार साल को लेके आया था, बिल्कुल जवान था उसने।
कितना कितना बड़ा लेके आए थे? चार साल। अब अभी कितने कितना?
इसकी उम्र जो ना पंद्रह सोलह साल हो गई होगी।
पंद्रह सोलह साल की उम्र है।
हाँ जी, हाँ जी।
तो अभी आप इसको बेचो नहीं?
ना, बेचने का तो बिल्कुल विचार ही नहीं है, बिल्कुल भी।
हम्म।
और गाय माता तो जो ना कोई कोई कभी जो ना बेचने की होती ही नहीं है। गाय माता तो गुरु जी ने ये बताया कि इसका तो कोई मूल्य है ही नहीं। एक जो ना मैं चमन ऋषि का वो आप सुनी होगी जो ना, चमन ऋषि जल में एक बार चले गए थे तो फिर वो जो ना उसको राज भी देना शुरू चाहा तो भी जो ना उसका कोई कीमत नहीं हो। और फिर लास्ट में ये कहा कि भाई चमन ऋषि के बदले की जो है ना एक गाय देते हैं, तो बोले वो गाय का तो मूल्य इतना ज़्यादा होता है कि जो ना उसका तो कोई वर्णन ही नहीं है। तो उनको जो है ना इस तरह से तो गाय का कोई भी सांड देवता नंदी का तो क्या मूल्य है इसका जो है, वो तो लगा गए अपने जो है अपने भावों से बता गए कि इतनी कीमत है, पर ये जो है इसकी क्या कीमत है ये तो हम सोच भी नहीं सकते।
और नंदी महाराज दिखाइए, फिर हिमांशु लंबा दिखाइए ये। अच्छा महाराज जी, मैं थोड़ा सा नज़दीक आ जाता हूँ, हमें डर लगता है क्योंकि अच्छा ये दूसरा और जैसे सारी जितनी गायें हैं आगे की, जैसे गर्भधारण इससे
इसी से होती है बिल्कुल। हाँ, दूसरी गाय जो दूसरा सांड इसलिए नहीं ला रहे आकि ये जो है ना बाई चांस ये इसकी उम्र थोड़ी बड़ी हो गई, इसको मारे नहीं जो है इसको कोई परेशान नहीं करे, इसलिए दूसरा सांड लेके ही नहीं आ रहे, इसी को इसलिए रख रखा है। और ये इतना शुद्ध है, वो देखो इसके चाहे नीचे से निकल जाओ आप, अब चाहे नीचे देखो, ए, वो देखो देखो ऐसे चाहे नीचे निकल जाओ चाहे ऊपर बढ़ जाओ, कोई कोई इसके पैरों में हाथ में किसी तरह से मतलब कोई इसको वो है ही नहीं, कोई ये नहीं है मतलब दूसरा मानता है, ये अपने आश्रम का सदस्य की तरह से है।
जी। अच्छा।
ये कोई भी मतलब जो है ना कोई और दूसरा आदमी अगर कोई वो इसको परेशान करने वाला है, गायों को दूसरी गलत भावना से देखने वाला आता है ना, उसको नज़दीक नहीं आने देता है, दूर से ही उसको जो है ना भगा देता है।
अच्छा। जी।
हाँ, तो ये बहुत अच्छा लगता है सब प्रकार जो है ना। अब ये बच्चे इनको जो है ना छोटा छोटा बच्चा, अरे हर्ष हटिया, हर्ष हर्ष कठिन गयो गयो कि
तो ये महाराज जी खास विशेष हम आपको नंदी महाराज की दिखाने के लिए लेके आए थे। आप देख लीजिए GauMata मेरे चारों तरफ है और ये डर नहीं रही है।
ये छोटे बच्चे हैं ना, ये बच्चे भी इनको बांध देते हैं, इसको देखो क्या कितनी कितनी वो इसको पकड़ के रस्सी से बांध देते हैं, इसको बेल से बांध देते हैं, इतना स्नेह करते हैं इससे जो ना कोई किसी को भी जो ना परेशान करने का कोई काम ही नहीं है। बहुत अच्छी तरह से मतलब जो ना आप देखो किस तरह खास कर रहे वो नीचे से निकल जाते हैं किसी तरह, मतलब यूं को यूं अपरों का पड़ नहीं इसका बिल्कुल भी।
जी।
हाँ
तो महाराज जी, मैं अभी जो अमेरिका के लोग आए थे उस समय उन्होंने क्या देखा था, क्या क्या खासियत देखी?
हाँ, उन्होंने जो ना इसकी खासियत तो देखो वो ही जानते होंगे, हमको खासियत का पता नहीं, पर उन्होंने ये कहा कि इसका बहुत ज़्यादा इसका कोई मूल्य है ही नहीं, अनमोल है ये।
पर जो ना हम इसका जो ना आपको इक्यावन लाख रुपया नगद दे देंगे।
ओके
हाँ तो वो हमें नगद दे और चाहे वो दे दो, क्या काम में लोग, हमने पूछा। तो उन्होंने कहा कि भाई इनका बीज का वो काम में लेंगे।
ओके।
तो फिर हमें जो भाई हमारे आश्रम में ही ठीक है ये तो जो ना हम देंगे नहीं। तो बोले हमें नहीं दोगे तो फिर किसी को मत देना। मुझे जी हमारा तो विचार तो ये है किसी को नहीं दे। इसके सांड बहुत जगह गए, फरीदाबाद गौशाला, मलपुरा गौशाला, जो है जुई गौशाला, खेतड़ी गौशाला, और जो है यहाँ जो जहाँ जो मांगता है ना उसको बिल्कुल दे देते हैं इसका बच्चा।
अच्छा, वो वो वहाँ पे देखा वो वो कैसे सांड बने?
बहुत अच्छे बने, बहुत अच्छे।
ऐसे ही सांड।
हाँ हाँ, वो एक तो हांडा जो है रोहतक के पास को कौन लेके गया है, वो जो है वो डेढ़ साल के लिए एक इसका बछड़ा लेके गया है। अब वह डेढ़ साल के लिए, एक साल के लिए मेरे को दे दो, मेरा बछड़ा जब तक तैयार हो जाएगा तब तक। तो वो उसके पास इतना ज़्यादा बढ़िया खुश है, वो पूछो ही मत। मलपुरा जाके हम बार बार देखते हैं, वो इतना बढ़िया है, खूब अच्छी तरह से, मतलब सब प्रकार से बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ, और जुई वाला, जुई वाला का भी इतना, वो तो इससे भी ऊंचा बना है और लंबा बना है जुई वाला।
तो कोई गौशाला वाला लेने के लिए आए, सबसे पहले उनकी प्रमुखता रहेगी, उनको देंगे आप।
हाँ, उनको देंगे बिल्कुल बिल्कुल, गौशाला वाले को सबसे पहले। हाँ, क्यों नस्ल तो गौशाला में ही जो सुधरती है। अब वहाँ से जो है ना कोई अच्छा नंदी, अच्छी कोई गाय निकल जाए तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। हाँ, और कोई किसी प्रकार का मूल्य को नहीं, सांड के लिए कुछ जो है ना चारों पानी भी ले जाऊँ तो कोई दिक्कत नहीं है, पर उसका जी खुश रहे। जैसे यहाँ ये खुश रहती है ना, इसी तरह वो जो है ना वहाँ भी खुश रहे, हमारी ये भावना है। मूल्य की कोई बात नहीं है। भगवान ने बहुत कुछ इनके बाग से बहुत इतना आ रहा है कि वो सब पूछो ही मत, जो है दूसरी गौशालाओं में पहुँचाना पड़ता है, इतना जो है ना भगवान ने दे रखा है बहुत सब।
जी, आपका वार्षिक उत्सव होता है गौशाला का, वो और बता दीजिए।
हाँ, जो है ना हमारे तीन चार मुख्य पर्व होते हैं। एक तो जैसे जो है ना गुरु पूर्णिमा होती है, वो तेरह जुलाई की आएगी। एक गुरु महाराज जी का पुण्य पुण्यतिथि है, वो तीन अप्रैल का आएगा अब की बार। वो नवरात्र की दूज रहती है, चैत वाले नवरात्र की दूज। तो उस दिन जो है ना गुरु जी का वो शरीर पूरा हुआ था, तो उसी दिन जो है ना वो वो कर रखा है, वो उस दिन हम जो है ना यज्ञ, जो है यज्ञ तो अब एक महीने से लगातार चल रहा है। सुबह सुबह रोजाना जो है ना पचास साठ जने रोजाना मिलके हवन करते हैं, और ये दस अप्रैल तक चलेगा। दस अप्रैल को वो जो है ना रामनवमी है, इसी में गुरु महाराज जी का तीन तारीख का जो है ना वो आ जाएगा, पुण्यतिथि आ जाएगी, बड़ा प्रोग्राम रहेगा तीन तारीख को जो है ना।
तो तीन तारीख के दिन बड़ा प्रोग्राम, तो बाहर से बाहर से लोग आना चाहे तीन तारीख को तो आ सकते
तीन बिल्कुल आ सकते हैं, पर वो आठ से ग्यारह बजे तक जो है ना प्रोग्राम रहेगा, सुबह आठ बजे से और ग्यारह बजे तक।
जी, आठ से ग्यारह ग्यारह बजे तक। तो वो आए तो यहाँ प्रोग्राम देखे, गो GauMata भी देख सकते
हाँ बिल्कुल, GauMata भी देख सकते हैं, प्रोग्राम भी देख सकते हैं, खूब खूब प्रसाद होगा, खूब सब प्रकार से अच्छा रहेगा जो ना, खूब भगत लोग भजन सुनाएंगे।
और कुछ अपने जेब से कुछ GauMata के लिए देना चाहे दे सकते हैं।
वो उनकी मर्जी की बात है, बाकी हमारी तरफ से कोई मांग नहीं है।
मांग नहीं है।
<laughs> हमारी तरफ से तो जो ना खूब आराम से सब खुश हों, यही हमारी जो ना सबसे बड़ी मांग है। आ किसी के घर में भी सुख शांति हो जाए, किसी के परिवार में सुख शांति हो जाए, किसी के दिल में सुख शांति हो जाए ना, इसके बराबर हम कोई चीज़ मानते ही नहीं।
देख ले, मेरे पीछे भी देख लीजिए, ये GauMata ही देख लीजिए। शायद ही ऐसी GauMata आपने किसी गौशाला में या किसी घर में नहीं देखी होगी। महाराज जी ने पहले ही बताया था सोलह से पच्चीस लीटर दूध की दूध की गाय हो सकती है यहाँ पे, और महाराज जी ने सब कुछ तस्वीरों में आपको बता दिया, बारीकी से समझा दिया है। तीन अप्रैल को अगर आप वास्तव में आना चाहते हैं, गौशाला देखना चाहते हैं, Majri गौशाला, और Rajasthan और जिला Jhunjhunu और तहसील Buhana और पचेरी से सिर्फ चार किलोमीटर दूर ये Gaushala है। तीन अप्रैल का भव्य प्रोग्राम किया जाएगा। सुबह से शाम को चार पाँच बजे तक आप आ सकते हैं, भजन कीर्तन सुन सकते हैं। इसके साथ साथ भजन कीर्तन के साथ साथ आप भोजन की व्यवस्था यहाँ रहेगी। और गौ माता, और ये भी देख सकते हैं, ये महाराज जी के साथ में आई है, ये देख लीजिए, ये महाराज जी के बहुत भगत हैं ये महाराज जी की। ये गौ माता ये देख रही होंगी शायद ये महाराज जी को मारने के लिए आए हैं, इसलिए चारों तरफ, जबकि यहाँ मेरे बाहर, हमारे बाहर पीछे ये जी तो
ये बच्चा है ना, कई बार ये देखता है जो ना सारी गायों को अकेला मान देता है, सांड को भी पकड़ के जो है ना उसके गले में जो है ना रस्सी बांध देता है और वो आराम से इसके पीछे पीछे आ जाता है, सेवा करता है बच्चा जो है।
दो ये जी तो तो हम चलते चलते आपको बता दें हिमांशु लांबा, रात का समय हो चुका है।
बच्चे इतने आते हैं कि पूछो ही मत।
Gaushala गौ माता कभी भी नहीं आती लाइट के नज़दीक, दूर भाग जाती हैं। हम जंगल में मौजूद हैं और महाराज जी मेरे साथ हैं, इसलिए सारी गौ माताएं हमारे बाहर बाहर खड़ी है, कभी महाराज जी को कचा उन्होंने ना कर देंगे। तो तीन तारीख को अप्रैल को याद रखना, भूल नहीं जाना। Gaushala भी देख सकते हैं इस बहाने, और आप भजन कीर्तन का भी सुन सकते हैं, साथ में कुछ दान पुण्य भी कर सकते हैं। और आना चाहे तो
साथ साथ आना जो है ना डॉक्टर साहब का ये जो है ना ये अपने डॉक्टर साहब उदय सिंह जी हैं और पशु चिकित्सक थे पहले, और फिर बाद में अब जो है ना लगभग नौ महीने से यहाँ हैं और लगातार जो है ना मौन रह के और जो है इन्होंने जप किए हैं सवा लाख, सवा करोड़ करोड़।
जी। सवा करोड़ अब भी नहीं बोलते।
हाँ आप बोलते हैं, आप पूरे हो गए इनके, पूरे हो गए। और यहाँ से जो है ना खांदवा गुरु महाराज जी की समाधि तक ठेठ तक जो है ना दंडवती प्रणाम करते हुए गए हैं यहाँ से। और अब भी रोजाना आश्रम के जो है ना चार दीवारी के बाहर बाहर परिक्रमा करते हैं, ये भी करते हैं और साठ सत्तर लोग और भी करते हैं साथ। सुबह एक करते हैं और ये पांच करते हैं। इनका विचार था कि मैं कम से कम एक सौ एक तो करूँ ही, तो जो है ना ये लगे हुए हैं तो बहुत जल्दी पूरे हो जाएंगे। और हम लोग भी इनके साथ साथ कर लेते हैं, बहुत अच्छा लगता है।
आप देख रहे हैं HaryanaNews24, जहां हर खबर मिले सच के साथ।